नमस्कार साथियों, UpscMaster की आधुनिक भारत की वैकल्पिक श्रृंखला में आप सभी का स्वागत है। मित्रों, यह इस श्रृंखला का दूसरा एपिसोड है और इस श्रृंखला के सभी एपिसोड UPSC CSE को ध्यान में रखकर तैयार किए गए हैं। अगर आप स्टेट पीएससी का एग्जाम भी देंगे तो ये श्रृंखला आपके लिए विशेष लाभकारी सिद्ध होने वाली है। मित्रों, आप UPSC CSE को लेकर अगर सीरियस हैं तो लेक्चर्स के साथ आपको आर्टिकल्स भी पढ़ने बेहद ज़रूरी हैं। इसी को ध्यान में रखते हुए एक राइजिंग कम्युनिटी है UpscMaster डॉट इन। यहाँ आपको आपके सिलेबस के मुताबिक सिंप्लीफाइड तरीके से आर्टिकल उपलब्ध हो जाएंगे, आप विजिट कीजिए। इस एपिसोड का पहला प्रश्न है, निम्नलिखित किलों में से ब्रिटिश ने किसका निर्माण सबसे पहले किया था? विकल्प A Fort Saint Angelo, B Fort Saint George, C Fort William या फिर डी फोर्ट सेंट डेविड। बच्चों, इस प्रश्न को हल करने से पहले आप एक्सप्लेनेशन को देख लीजिए। अंग्रेजों ने फोर्ट सेंट जॉर्ज का निर्माण किया था मद्रास में 1644 में और सेंट एंजेलो का निर्माण 1691 में किया था, जबकि फोर्ट विलियम जो बंगाल में है, कलकत्ता में आपको मिल जाएगा, 1696 में किया था। देखो, यहाँ सबसे पहले पूछ रहा है तो 1644 में सेंट जॉर्ज जो है ये बना था, तो इसका जो है विकल्प बी बिल्कुल सही उत्तर है। प्रश्न नंबर दो, भारत में यूरोपीय शक्तियों के आगमन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? कथन ए देखिए, पुर्तगालियों ने 1499 ईस्वी में गोवा पर अधिकार कर लिया था। बी देखिए, अंग्रेजों ने अपना पहला कारखाना दक्षिण भारत में मछलीपट्टनम में लगाया था, ये तो सही है। सी, पूर्वी भारत में ब्रिटिश कंपनी ने 1633 में उड़ीसा में पहला कारखाना लगाया था, ये भी सही है। चौथा, डुप्ले के नेतृत्व में फ्रांसीसियों ने 1746 ईस्वी में मद्रास को कब्जा लिया था। आपको गलत कथन की पहचान करनी है। देखो, कीवर्ड्स को नोट करना है। पुर्तगालियों ने कब्जा 1499 में नहीं 1510 में किया था, तो इसका जो है पहला कथन जो है वो गलत है, विकल्प में यही है। आप व्याख्या को देख लीजिए, पुर्तगालियों ने 1510 में गोवा पर कब्जा कर लिया था और अल्बुकर्क ने गोवा राज्य की स्थापना एक प्रादेशिक शक्ति के रूप में की थी। देखिए, सबसे पहले पुर्तगाली आए, सबसे लास्ट में गए और वो इसी स्थान से वापस गए थे। अल्बुकर्क ने गोवा को 1510 ईस्वी में बीजापुर के शासक आदिल शाह से जीता था। यूपी पीसीएस में एक बार प्रश्न पूछा भी गया है। प्रश्न नंबर तीन, बक्सर के युद्ध के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक, यह युद्ध मीर कासिम, शुजाउद्दौला तथा शाह आलम द्वितीय की संयुक्त सेनाओं के साथ और अंग्रेजों के मध्य हुआ था। देखिए, ध्यान देना जरूरी है, 1764 में बक्सर का युद्ध हुआ था। ये कह रहा है कि एक तरफ तो थे मीर कासिम, शुजाउद्दौला और शाह आलम सेकंड और दूसरी तरफ थे अंग्रेज, बिल्कुल ठीक है।
दूसरा देखिए, यह युद्ध 22 अक्टूबर 1766 को हुआ था, जी नहीं 1764 को हुआ था, बड़ी चर्चित तिथि है। तीसरा देखिए, इस युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व हेक्टर मुनरो ने किया था, ये भी सही है। आपको सही कथन की पहचान करनी है, एक और तीन बिल्कुल सही है जो सी में निहित है। आप एक बार व्याख्या देख लीजिए। देखिए, बक्सर का जो युद्ध हुआ था वो 22 अक्टूबर 1764 को हुआ था। इस युद्ध के बाद इलाहाबाद की संधि हुई थी, ये पेपर में पूछा गया है, जिसमें बंगाल के नवाब शुजाउद्दौला, मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय और क्लाइव ने भाग लिया था। क्लाइव द्वितीय कंपनी के गवर्नर हुआ करते थे। देखो, इस युद्ध ने कंपनी को यह सिद्ध कर दिया था कि वह केवल छल से नहीं केवल बल से भी जीत सकती है, क्योंकि पलासी का युद्ध एक धोखे से लड़ा गया युद्ध था। 12 अगस्त 1765 को कंपनी और शाह आलम द्वितीय के बीच जो इलाहाबाद की संधि हुई थी उसकी कुछ प्रमुख बातें इस प्रकार हैं। देखो, सबसे पहले अवध के नवाब ने, अंग्रेजों ने जो है कड़ा और इलाहाबाद का क्षेत्र ले लिया और उसे मुगल सम्राट को दे दिया। मुगल सम्राट ने बंगाल, बिहार और उड़ीसा के दीवानी का अधिकार कंपनी को दे दिया। उसके बाद अंग्रेजों ने जो है जमकर लूट यहाँ मचाई। तीसरा देखें, अंग्रेजों ने हैदराबाद के उत्तरी क्षेत्र में स्थित उत्तरी सरकार को जागीर के रूप में मुगल सम्राट से प्राप्त कर लिया। देखो, उत्तरी सरकार आज भी उत्तरी सरकार ही बोलते हैं। आप स्क्रीन पर सामने देखिए, जो ये वाला हिस्सा है जो मैं हाईलाइट कर रहा हूँ, ये उत्तरी सरकार के नाम से जाना जाता है। आप देखो अब प्रश्न नंबर चार, निम्नलिखित में से बंगाल का अंतिम नवाब कौन था? देखो, अंतिम नवाब जो था वो मुबारक दौला था, आपको पता भी होना चाहिए। और इसे जो है हेस्टिंग्स ने हटा दिया था और बंगाल का प्रशासन अपने हाथों में ले लिया था। और इस प्रकार हम कह सकते हैं कि बंगाल में जो डीआर की या द्वैध शासन चला हुआ था वो समाप्त हो गया था। बच्चों, प्रश्न नंबर पाँच इंपॉर्टेंट है, पूछा गया है, बंगाल राज्य के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन असत्य है? कथन एक, मुगल सम्राट द्वारा नियुक्त बंगाल का अंतिम सूबेदार अलीवर्दी खां था। देखिए कीवर्ड क्या है, मुगल सम्राट द्वारा नियुक्त अंतिम सूबेदार अलीवर्दी खां था। अच्छा, अब आप देखिए दूसरा, बंगाल में भू राजस्व वसूली के लिए इजारेदारी की प्रथा मुर्शिद कुली खां ने शुरू की थी। और तीसरा देखिए, हॉलवेल द्वारा वर्णित ब्लैक होल दुर्घटना सिराजुद्दौला के समय घटित हुई थी। और चौथा देखिए, मीर कासिम ने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से मुंगेर स्थानांतरित कर दी थी। बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर तो आप देने से पहले व्याख्या को एक बार देख लें। देखो, मुगल सम्राट फर्रुख सियार ने 1777 ईस्वी में मुर्शिद कुली खां को बंगाल का सूबेदार नियुक्त किया था। बात समझे? देखो, मुर्शिद कुली खां के बाद उसका दामाद शुजाउद्दौला बंगाल का सूबेदार बना।
अब आप देखो, मुर्शिद कुली खां को बंगाल में नई जिम्मेदारी व्यवस्था पर आधारित कुलीन वर्ग का जन्मदाता माना जाता है। देखो ये क्या होता था कि इसमें ठेकेदारी पर छोड़ दी जाती थी राजस्व वसूली, मतलब ठेकेदार बुलाए जाते थे, उनसे बोली लगवाई जाती थी भाई इस क्षेत्र में दस लाख रुपए आपको वसूलने हैं। तो कोई कहता था मैं साढ़े दस वसूलूंगा, कोई बोलता जी मैं ग्यारह ही वसूल दूंगा। तो जो ज़्यादा से ज़्यादा बोली लगाता था उसको ही रेवेन्यू कलेक्शन की जिम्मेदारी सौंप दी जाती थी और इसकी शुरुआत जो है वो मुर्शिद कुली खां ने की थी। तो ये कथन तो बिल्कुल सही है। अंतिम सूबेदार अलीवर्दी खां नहीं था, ठीक है। देखो मुर्शिद कुली खां था, ये आप यहाँ एग्जाम में देख लीजिए, कीवर्ड आपको पता होना चाहिए। देखो ब्लैक होल दुर्घटना एक मनगढ़ंत कहानी है जो हॉलवेल द्वारा बनाई गई है, इससे तो आप परिचित होंगे ही। और ये इस वजह से बनाई है ताकि इतिहासकार ये न कह सकें कि कंपनी ने सिराजुद्दौला के साथ धोखा किया है या भारत के साथ धोखा किया है, धोखे से युद्ध लड़ा है। उन्होंने स्पष्टीकरण दिया कि इतना ज्यादती हुई तब जाकर ही कंपनी ने डिसीजन लिया कि हम पलासी लड़ेंगे। देखो जब मीर कासिम को बंगाल का नवाब बना दिया गया था तो मुर्शिदाबाद में ज़्यादा इंटरफेयर हुआ करती थी अंग्रेज़ों की, तो उसे लगा कि भाई यहाँ से हटाकर मुंगेर ट्रांसफ़र कर दो ताकि अंग्रेज़ टेंशन ना दें। बी सी डी बच्चों बिल्कुल सही है। तो आपको असत्य कथन की पहचान करनी है। असत्य कथन ए है, मुगल सम्राट द्वारा नियुक्त बंगाल का अंतिम सूबेदार मुर्शिद कुली खां था, न कि अलीवर्दी खां। प्रश्न नंबर छः, निम्नलिखित में से कौन सा युद्ध अंग्रेज तथा डचों के बीच हुआ है? बक्सर, मद्रास, मैसूर, ये तो आपको पता ही होंगे, ठीक है। अब बेदरा का युद्ध अचर्चित है, कभी आपने सुना ही नहीं होगा, हालांकि यूपी पीसीएस में पूछा गया, 1759 में हुआ है अंग्रेज और डचों के बीच, यही क्वेश्चन की डिमांड है। अब देखिए प्रश्न नंबर सात, आपको कुछ कथनों पर विचार करना है। पहला, प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध के पश्चात मद्रास की संधि हुई। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध में हैदर अली की मृत्यु हो गई। तीसरा, तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध के पश्चात मंगलोर की संधि हुई। या फिर चौथा, चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध में टीपू सुल्तान श्रीरंगपट्टनम के दुर्ग पर जो है मारा गया। आपको जो एक बार व्याख्या को देख लेना बेहद जरूरी है। देखिए बच्चों, द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध के समय अंग्रेज मैसूर के साथ ही मराठों और निजाम से भी युद्धरत थे, ठीक है। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध अंग्रेज, निजाम और मराठों की संयुक्त सेनाओं के बीच लड़ा गया था। और तीसरा आप देखें आंग्ल मैसूर युद्ध जो है मैसूर की हार के पश्चात 1792 में श्रीरंगपट्टनम की संधि हुई थी, जिसके तहत टीपू का आधा राज्य अंग्रेजों ने ले लिया था और अंग्रेजों को बारामूला, डिंडीगुल और मालाबार का क्षेत्र प्राप्त हुआ था। इस प्रकार आप देखिए सातवें का पहला, दूसरा और चौथा सही है। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध के पश्चात जो है रंगपट्टनम की संधि हुई है, जबकि यहाँ जो है मंगलोर की संधि बता रहा है। तो पहला, दूसरा, चौथा विकल्प सी में निहित है, आपको टिक कर देना है। चलिए अब देखिए प्रश्न नंबर आठ, आपको सूची का मिलान करना है। एक तरफ आंग्ल मैसूर युद्ध है तो दूसरी तरफ जो है उस दौरान के जो गवर्नर हैं वो दिए हुए हैं। प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध के सामने दिया है विरलेस्ट, द्वितीय के सामने दिया है हेस्टिंग्स, तीसरे के सामने दिया है कॉर्नवालिस और चौथे के सामने दिया है वेलेजली।
ठीक है, वैसे तो क्रम बिल्कुल सही है, आपको ए टिक करना है, पर आप जो है व्याख्या को देख लीजिए। प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था सत्रह सौ सड़सठ से उनहत्तर के बीच। जो गवर्नर थे विरलेस थे, मद्रास की संधि हुई थी। द्वितीय हुआ था अस्सी से चौरासी के बीच, मंगलोर की संधि के समय समाप्त हुआ और हेस्टिंग्स गवर्नर हुआ करते थे। तीसरा नब्बे से बानवे श्रीरंगपट्टनम की संधि हुई, कॉर्नवालिस था। चौथा जो था वो 1799 में हुआ, सहायक संधि के द्वारा समाप्त हुआ और जो है वेलेजली इस दौरान गवर्नर थे। प्रश्न नंबर नौ, निम्नलिखित में से किस शासक ने तुर्की तथा फ्रांस में अपने दूतमंडल भेजे? चार ऑप्शन है, ये तो आपको पता भी होगा, हैदर अली, टीपू सुल्तान, अवध के नवाब बुरहानुल मुल्क या फिर हैदराबाद के निजाम चिनखिलिज खां। कॉमन सेंस जगाना है, आपको पता ही होगा। देखो टीपू सुल्तान जो है वैदेशिक संबंध मजबूत करने वाला शासक रहा है दक्षिण भारत में, और इसने जो है अरबी, फारसी, कन्नड़ में जो है एक पारंगता हासिल कर ली थी और इतना जुझारू प्रवृत्ति का व्यक्ति था कि श्रीरंगपट्टनम ने इसने स्वतंत्रता का वृक्ष लगाया और फ्रांस में इसने अंग्रेजी या जैकोबिन क्लब की सदस्यता ली। वो इस वजह से क्योंकि यूरोप में अंग्रेज और फ्रांस एक दूसरे के शत्रु हुआ करते थे, यहाँ अंग्रेज इसको तड़फा रहे थे, तो अब शत्रु शत्रु भाई भाई, तो इसलिए इसने जैकोबिन सदस्य क्लब की जो है सदस्यता ले ली थी। टीपू स्वयं को नागरिक टीपू भी कहता था। मैसूर की सत्ता संभालने के बाद टीपू ने तुर्की और फ्रांस में अपने दूतमंडल भेजे थे और 1796 में इसने एक नौसेना बोर्ड का गठन किया था। मंगलोर, वाजिबाबाद और मोलिदाबाद में डॉकयार्ड भी बनाए थे। हालांकि उतनी बढ़िया नौसेना नहीं थी, पर इसने बनाने की बहुत बढ़िया से कोशिश की थी। आप देखिए प्रश्न नंबर दस, आपको अवध के अंतिम नवाब की पहचान करनी है। चार विकल्प दिए हुए हैं, बुरहान मुल्क, शुजाउद्दौला, सफदरजंग या वाजिद अली शाह। ये तो आपको पता भी होगा, 1857 के समय स्थिति ऐसी बनी थी कि जो डलहौजी थे उसने कह दिया था कि भाई बाकी का तो विलय कर लिया डॉक्टर ऑफ लेफ्ट्स के सिद्धांत पर, अवध पर क्या आरोप लगाए, क्योंकि उसको तो 10-12 बच्चे थे। तो इसने कहा कि भाई अवध में कुशासन है, अव्यवस्था है और हम इसका विलय कर लें क्योंकि हम सुपीरियर कौम है, हम चाहते हैं भारतीयों को अच्छी व्यवस्था दें। और साथ ही साथ इसने वाजिद अली शाह को 12 लाख की पेंशन देना एक्सेप्ट किया और इसे कलकत्ता निर्वसित कर दिया और अवध से अवधियत चली गई, या जो व्यवस्था थी ये समाप्त हो गई और अवध जो है ईस्ट इंडिया कंपनी का हिस्सा बनकर रह गया। उम्मीद है एपिसोड आपको रोचक लगा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, महाशक्ति भारत।